नमस्कार लेडिस एंट जेनलमेंट, आज इस वीडियो हम बात करेंगे हैंस्टर कोमेट में जो आप टैट टैट करके कोईन से इकठा कर रहे हो, आखिर इस महनत का फॉल आपको कब मिलेगा? महनत का फॉल आपको तब ही मिलेगा जब एरड्रोप लॉच हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि आपके कौन सी मेहनत रंगलाई है प्राफिट पर और वाली रंगलाई है कोई बैलेंस वाली रंगलाई है या फिर लेवल्स के अपको एरड्रोप मिला है यह सब चीजें आपको पता चलेंगी वेन एरड्रोप अराइव काफिसर लोगों के कॉमेंट आ हम बैक में आफिर को बैक का मतलब किया है और कैसे क्प्लीट होंगे इसके बारे में एक एक एक्सप्प्लेंड वीडियो लेकर आएं जैसे मैं यह डरॉब करता हूं यह लेकिन अभी इनके बारे announcement होनी है, you can see TBA which means to be announced, सब कुछ announcement होनी है, लेकिन इनके बारे में समझना काफी ज़्यादा ज़रूरी है, point section तो कभी न कभी enable हो ही जाएंगे, लेकिन अगर आपको इनके बारे में पहले से पता होगा, तो आप दूसरों को भी समझाने के काविल हो जाएंगे, okay सबसे पहले you can see here are passive income, इसका सीधा-सीधा मतलब यही होता है अगर हम simply वाशा में जाने यहाँ पे लिखा गया है, एक successful business का golden rule यह है कि वो आपके लिए काम करें ना कि आप उसके लिए, passive income इस game का एक important concept है, इसका मतलब है कि आप अपने game में currency को invest करें और ensure करें कि आपका exchange और ज़्यादा assets आपके लिए mine करें, अब इसका सीधा-सीधा आपको मतलब समझाता हूँ, जो कि एक सीधी वाशा में आपको पता चलेगा passive income हम दब बोलते हैं, जब आप बिना actively काम किये, पैसे आन करें, मतलब सोते हुए जब आपके पास पैसे आ रहे हों, इसका मतलब यही है कि वो passive income है, एक वार आपने काम करके छोड़ दिया, that is passive income, YouTube एक वार वीडियो डाल दी एक साल तक वो आपको पैसे कमा करके दे रही है, this is passive income, स्टोक मार्केट में आपने पैसे लगा दिये, अब हर महीने उसमें पैसे बढ़ रहे हैं, this is passive income, क्रिप्टो करणसी में जब हम passive income की बात करते हैं, तो उसका मतलब निकलता है staking और liquidity mining, आप अपने tokens को stake करके उन पे interest कमा सकते हो, मालो कि कल ही airdrop आ जाता है, आपको उसकी value पता चल गई, कि इतने tokens का इतना पैसा बन रहा है, लेकिन आप चाहते हो कि नहीं, मैं अभी hold करना चाहता हूँ, अगर मुझे 10,000 tokens का 1 dollar मिल रहा है, तो मैं इसको hold करना चाहता हूँ, मैं इनको तब sell करूँगा, जब 10,000 tokens के मुझे 10 dollar मिल रहे हो, staking मतलब holding कर रहे हो आप और जब इसका value बढ़ेगा, तब आप जाकर के इनको sell करोगे, मालो कि आपको airdrop मिल चुका है, अब आप चाहते हो कि जो मेरे airdrop से कमाई हुए पैसे हैं जल्दी से जल्दी में अपने bank account में ले करके फरार हो जाऊं, लेकिन hamster combat ऐसा थोड़ी ना चाहेगा, अभी तक अगर आप hamster combat को खेल रहे हो, हर एक बात मान रहे हो, in the sake of money आपको पैसो का लाल अच्छा है, लेकिन जब आपको पैसा मिल जाएगा, तब तो आप hamster combat को लात मार करें बगा रहे होना, तो hamster combat ऐसा बिलकुल भी नहीं चाहेगा, वो चाहेगा कि कुछ ऐसा source produce हो जाए, hamster combat में, कि लोग उनके platform को छोड़ कर ना बागें, और in future भी लोग उनका साथ दें, अभी तो आपने काफी ज़्यादा popularity दे दिये है, hamster combat को, लेकिन ये popularity खतम होने में, एक second का time भी नहीं लेगी, कि जैसे ये airdrop आएगा, सारे लोग अपनी tokens को sell करके यहां से बाग जाएंगे, तो ऐसा वो विल्दुल भी नहीं चाहते हैं, यह passive income के रूप में, आपको कुछ नया देखने को मिलेगा, और यहां पर आप जरूर से अपने tokens को stake कर सकते हो, अब इसके बाद है वाई earn task, यहां पर लिखा है, we are grateful for boosting our communities, हम आपके grateful हैं, आपने हमारी community को इतना ज्यादा boost किया है, and we hope that you like our educational content, यहां भी सीधर सीधा इनका मतलब यही है, कि जो भी आप हमारे content के साथ इंट्रेक्ट हैं, आप हमें like करते हो, subscribe करते हो, इसका भी आपको एक reward मिलेगा, ऐसा नहीं है कि आपने अगर हमारे social media platforms को follow करके रखा है, और आपने हमें grow होने में मदद की है, social media पर, तो इसका भी आपको एक reward मिलेगा, अब उसके बादा friends वाला section, इसमें तो साफ साफ यही है और आपको पता भी होगा, अगर आप active players को इस game में लाते हो, मतलब आपके link से कोई आपका दोस्त जोइन होता है, और वो actively इस game को खेल रहा है, तो इसके भी आपको points मिलेंगे, अभी कितने मिलेंगे, यह अभी reveal नहीं है, लेकिन soon, you will see, यह TV यह जो लिखा है, इसकी जगापे आपके points चो होने लग पड़ेंगे, अब इसके बादा achievements, achievements वाला section आपको पता ही है, जितनी जदा achievements, उसी के हिसाब से यहाँ पे points मिलेंगे, और हाँ, ऐसा नहीं है, कि आपने जितनी भी achievements को unlock किया है, उतने आपको यहाँ पे points मिल जाएंगे, नहीं, अलग-अलग achievements के अलग-अलग points होंगे, वो निरवर करता है हैंस्टो को बैट क announcement पर, अब उसके बाद है, टेलिग्राम सब्सक्रिप्शन, देखो, आपको तो बताए है, हैंस्टो को बैट की टेलिग्राम के साथ collaboration है, जो आप गेम खेल रही हो, यह सारी टेलिग्राम के ओपर ही खेली जा रही है, तो उसके साथ एक collaboration है, लेकिन यहाँ पे इनने एक ची मनता है, जो कि हैंस्टो को बैट को देना है, अब इसके बाद है कीज वाला सेक्शन, वे कीज आर वैल्यूवल एसेट, तो विल दे सस्टनी निवर प्रफॉर्म, वी ने टो अपने अमांट आफ लॉक्स अंप्रॉपर डो, कहने का मतलब यही है, कि देखो, अगर यह कीज वाला सेक्शन नहीं आता ना गेम में, तब तो सबको एक जैसा ही एरड्रोप मिलना था, लेकिन हैंस्टो को बैट ऐसा कभी भी नहीं चाहता है, हैंस्टो को बैट चाहता है कि आप जादा से जादा मैनत करें अपने एरड्रोप को अचीव करने के लिए, अब इन्होंने ये भी कहा है कि हैंस्टो को बैट में कीज सिर्फ आपका एरड्रोप का साइज इंपक्ट करेगा, ऐसा नहीं है कि आप एरड्रोप में पाटिस्पेट ही नहीं कर सकते, आपको एरड्रोप मिलेगा, लेकिन अगर आपने कीज ही कठी करी होंगी, तो उसका साइज बढ़ ज आपना टेलिग्राम वो लेट आएम्स्टो कोंबेट के साथ कॉनेक्ट कर सकते हो, एड़ एलसी इन दे नेक्स वीडियो, ओके वाई